Welcome back दोस्तों, एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं Tech Support Pradeep. और आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा कि कैसे आप पेंशन का पैसा निकालने के लिए, पेंशन कंट्रीब्यूशन की ये जो अमाउंट है इसको निकालने के लिए कैसे आप पेंशन विड्रॉ फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखा देता हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने मोबाइल में या फिर कंप्यूटर में ईपीएफओ का जो यूएन मेंबर का जो पोर्टल है इसको ओपन कर लेना है। वेबसाइट है unified portal hyphen M E M dot E P F India dot G O V dot I N, इसको ओपन कर लेना है। बाकी इस वेबसाइट का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जैसे उस लिंक पर आप प्रेस करेंगे आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। जब ओपन होती है तो एक अलर्ट देखने को मिलता है, इसको कर देना है ओके। अब आपको यहाँ पर अपना ट्वेल्व डिजिट का यूएन नंबर मेंशन करना है, यहाँ पर पासवर्ड मेंशन करना है और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके साइन इन कर लेना है। अगर कैप्चा कोड समझ में नहीं आता तो यहाँ पर रिफ्रेश का बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो नया कैप्चा कोड आ जाएगा। और पासवर्ड याद नहीं है, भूल गए तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड का भी ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके आप जो अपना पासवर्ड बना सकते हो। तो चलिए पूरी डिटेल मेंशन करके मैं साइन इन कर लेता हूँ। जैसे आप साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी यहाँ पर मेंशन कीजिए और ये जो कैप्चा कोड है यहाँ पर मेंशन करके सबमिट कर दीजिए। जैसे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसके बाद आप यूएन Member Portal पर सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। और लॉगिन होते तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो देखिए पेंशन का पैसा निकालने से पहले एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो व्यू का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और जब व्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर सर्विस हिस्ट्री का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे सर्विस हिस्ट्री के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपकी जितनी भी पीएफ मेंबर आईडी रहती है वो यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर दिखा देगा आपकी टोटल पीएफ मेंबर आईडी कितनी है। यहाँ पर अगर आपकी एक से ज़्यादा पीएफ मेंबर आईडी है तो ये जरूर इंश्योर कर लें जब भी आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 और 10C अप्लाई करें, यानी पूरा पीएफ का पैसा और पूरा पेंशन का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 19 और 10C अप्लाई करें, तो यहाँ पर अगर आपकी एक से ज़्यादा पीएफ मेंबर आईडी है तो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में जरूर ट्रांसफर कर लीजिएगा। अगर पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में ट्रांसफर नहीं करेंगे, बिना ट्रांसफर करे ही आप जो है पूरा पीएफ का पैसा और पेंशन का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 19 और 10C अप्लाई कर देंगे तो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा आपका फंस जाएगा, नहीं विड्रॉ होगा। तो जब भी आप फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए फॉर्म 19 और 10C अप्लाई करें उससे पहले आप यहाँ पर जरूर चेक कीजिए कि आपकी अगर एक से ज़्यादा सर्विस है तो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा, पुरानी जो पीएफ सर्विस है उसका पैसा जो है करंट में जरूर ट्रांसफ़र कर लीजिएगा। हमने पहले ही ट्रांसफ़र कर लिया है। अगर आपको नहीं पता कि कैसे ट्रांसफ़र करते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने जो वीडियो का लिंक दे दिया वो वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। खुद से आप जो पुरानी पीएफ मेंबर आईडी का पैसा करंट में आप ट्रांसफ़र कर सकते हो। ठीक है, तो ये बात आपको जरूर ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर मैं होम के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे होम के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर जो है होम पेज आ गया है। अब यहाँ पर आपको ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको जो है सबसे ऊपर आपको जो है फॉर्म देखने को मिलेगा क्लेम फॉर्म 31 19 10C and 10D का।
इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन करना है, कौन सा, जो आपके यूएन अकाउंट के साथ लिंक है। तो यहाँ पर पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन कीजिए। जब यहाँ पर पूरा बैंक अकाउंट नंबर मेंशन कर दें उसके बाद यहाँ पर वेरीफाई का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना रहेगा। उसके बाद यहाँ पर यस कर देना है। अब यहाँ पर प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए I want to apply for और यहाँ पर एक बॉक्स है, इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है मल्टीपल फॉर्म आपको देखने को मिल जाते हैं। तो हमने जो है पीएफ का पैसा निकालने के लिए फॉर्म 19 पहले ही हमने अप्लाई कर दिया था। अब हमें जो है पेंशन का पैसा पूरा विड्रॉ करना है, तो यहाँ पर only pension withdraw form 10C जो है मैं सेलेक्ट करता हूँ, ये आपको सेलेक्ट करना रहेगा। तो यहाँ पर जो है मैं only pension withdraw form 10C जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ये सेलेक्ट करूंगा उसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जो है एम्प्लॉय एड्रेस यानी कि आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पर मेंशन करना रहेगा, पिन कोड के साथ स्टेट डिस्ट्रिक्ट जो भी आपकी है कंप्लीट अपना एड्रेस मेंशन कीजिए। जब यहाँ पर कंप्लीट एड्रेस मेंशन कर दें उसके बाद देखिए अभी ईपीएफओ ने एक नया अपडेट किया है कि आपकी पासबुक की स्कैन कॉपी या फिर चेक की स्कैन कॉपी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका जो बैंक केवाईसी है वो बैंक की तरफ से वेरीफाई हो चुकी है, उसके बाद जो है एम्प्लॉयर ने, कंपनी ने जो है डिजिटली साइन किया है, तो इस केस में आपको बैंक की पासबुक की स्कैन कॉपी या फिर चेक की स्कैन कॉपी अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इस तरह से मैसेज आपको देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर आपको अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा है पासबुक की स्कैन कॉपी या फिर चेक की स्कैन कॉपी, तो आप जो है अपलोड कर दीजिएगा। क्लियर। अब चलिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पर छोटा सा बॉक्स है, इस पर आपको टिक करना है। यहाँ पर आपको जब टिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा गेट आधार ओटीपी। अब इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर प्लीज वेट के लिए बोलेगा और यहाँ पर आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर एक ओटीपी भेज दिया जाएगा। यहाँ पर बता दिया गया है। अब जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर जो ओटीपी आता है वो ओटीपी यहाँ पर मेंशन कीजिए। जब यहाँ पर ओटीपी मेंशन कर देंगे उसके बाद यहाँ पर validate OTP and submit claim form का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना रहेगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे ओटीपी वेरीफाई होगा और आपका फॉर्म 10C जो है सक्सेसफुली जो है अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा कि OTP has been verified, e KYC updated and pension withdraw claim form submitted successfully. तो इस तरह से आप जो है pension withdraw form 10C आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर ट्रैक क्लेम स्टेटस का जो ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दिखा देगा कि आपने कब जो है फॉर्म अप्लाई किया है और अभी करंट में स्टेटस क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फॉर्म 19 हमने जो है पहले अप्लाई कर दिया था और अब हमने जो है फॉर्म 10C अप्लाई किया है।
और अभी करंट में स्टेटस क्या आ रहा है, online claim submitted at portal, यानी कि अभी UAN Member Portal पर हमने जो रिक्वेस्ट सबमिट कर दी है और ये रात को ईपीएफओ के पास रिक्वेस्ट चली जाएगी और ईपीएफओ के पास रिक्वेस्ट जब जाएगी उसके बाद 7 से 10 दिन में आपका जो क्लेम है वो सेटल कर दिया जाएगा और जो भी पेंशन का पैसा रहेगा वो आपके बैंक अकाउंट में ईपीएफओ क्रेडिट कर देगा। और यहाँ पर करंट स्टेटस आ जाएगा कुछ इस तरह से कि क्लेम से सेटल्ड, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है फॉर्म 10C अप्लाई कर सकते हो पेंशन का पैसा निकालने के लिए। मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी, इसके बावजूद भी मन में कोई डाउट रह गए, कुछ दिक्कत आ रही है आपको, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। पूरी पूरी कोशिश रहेगी आपको जो भी कमेंट रहे उसका आंसर देने की। और यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाई जब भी आप कंपनी छोड़े, 2 महीने कंप्लीट हो जाएं, फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये फॉर्म 19 और form 10C दोनों अप्लाई कीजिए। अगर ओनली फॉर्म 19 अप्लाई कर देंगे तो आपका क्लेम रिजेक्ट कर देगा। यहाँ पर बता दिया जाएगा kindly apply form 19 along with form 10C। तो ये दो फॉर्म अप्लाई करने रहते हैं। क्लियर। तो चलिए आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूं आपको समझ में आ गया होगा कि form 10C कैसे अप्लाई करते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है pension withdraw form 10C apply कर सकते हो। मैंने आपको complete step by step process आपको दिखा दिया। I hope जानकारी पसंद आई होगी। इस तरह की regular helpful knowledge PF ESI से रिलेटेड वीडियो पाना चाहते हैं आगे भी तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी के साथ।